दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे entomology के बारे में और ये entomology का लेक्चर 4 है। इसी तरह के बहुत से लेक्चर हैं, अगर आपने नहीं देखा तो आप जाइए और देखिए, इस चैनल पर अवेलेबल है। पहला फैक्ट हम बात करेंगे कि टर्माइट्स जो है एक सेकंड में कितने एग ले करता है। तो आपको जान के आश्चर्य होगा कि टर्माइट्स जो है एक सेकंड में एक एग पर एक वो ले करता है। इंसेक्ट्स आपको पता होगा कि वाइक्लोथर्मिक होते हैं। वाइक्लोथर्मिक का मीन्स ये है कि इनके पास एज सच कोई मैकेनिज्म्स नहीं होता जिससे कि वो बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकें, इसलिए इनको कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं। IIBC इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म है international institute of biological control, जो कि आपका वेस्ट इंडीज़ में है। 1927 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। NCIPM का फुल फॉर्म क्या है? NCIPM means national centre for integrated pest management, जो कि आपका न्यू दिल्ली में है और 1988 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। PDBC का फुल फॉर्म क्या होता है? PDBC का मतलब project directorate for biological control, जो कि आपका कहाँ पे है? बेंगलुरु में, और 1993 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। और ये जो PDBC है इसको फिर से रीनेम कर दिया गया, उसका नाम रखा गया NBAII, national bureau of agricultural importance insect in 2009 में। अब एक है IOBC, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है international organisation for biological control, जो कि ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। अब एक इंसेक्ट में क्रिप्टोबायोसिस होता है, इसका मतलब क्या है? आप कभी-कभी देखते होंगे कि इंसेक्ट जो है अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को शो नहीं करता because of the adverse condition. So इसको क्या बोलते हैं? क्रिप्टोबायोसिस। जो वैक्स मोथ होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या है? उसका साइंटिफिक नेम है गैलेरिया मेलोनेला, और ये मोस्ट सीरियस पेस्ट है एग्रीकल्चर का। अब क्यूबिकुला क्या होता है? जो वर्कर बी होते हैं उनके हिंद लेग में आप देखोगे एक पॉलन कलेक्टिंग, कलेक्शन करने के लिए बॉक्स होता है, उसी को बोलते हैं क्यूबिकुला। अगर हम बात करें entomology की, तो ये entomology क्या है? एक ग्रीक वर्ड है, याद रखिएगा, जो कि दो शब्दों से मिलकर बना है, इंटमोन एंड लोगोस। इंटमोन का मतलब होता है इंसेक्ट एंड लोगोस का मतलब होता है डिस्कर्स, उसकी स्टडी करना, इंसेक्ट के स्टडी करने को entomology बोलते हैं।